आप ध्यान देना, जैसे मैंने लिखा two x minus three y question पहला है two x minus three y equal one, और इसमें एक equation है भाई साहब फाइव एक्स और प्लस का फोर वाई इक्वल का क्या है वन फोर फोर्टीन। इनको क्या करना है आपको ज़रा ध्यान देना, इन्हें हमें एक काम करना है, इन्हें आ, लिखो आप लोग प्रतिस्थापन विधि से हल करना है। क्या करना है को प्रतिस्थापन विधि से हल करिए। कितने लोग कर लेंगे, जो नहीं कर पाएंगे वो बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, मैं बताऊंगा आप सभी कर ले जाएंगे। रूबी गौतम जी आपका कमेंट आ रहा, प्रियंका सिंह आपका कमेंट आ रहा, मनोज यादव, रिजवान और सुधांशु जी का कमेंट आ रहा है, प्रियंका चौधरी का कमेंट आ रहा है, राजेंद्र दास का कमेंट आ रहा है। बहुत से छात्र जुड़े हैं लेकिन हम नाम नहीं ले सकते क्योंकि हमें पढ़ाना भी है। चलिए, प्रतिस्थापन विधि को ही तो सब्स्टिट्यूशन मेथड बोलते हैं ना भैया। हम्म, सब्स्टिट्यूशन मेथड इसी को बोलते हैं ना, प्रतिस्थापन को। ठीक है, ओके। तो समझिए छात्रों, ये समीकरण एक और दो आपको दिया है ना। हम्म भाई साहब हम यहाँ से हल करेंगे, हाँ यहाँ से हल लिखेंगे और हमें ये समीकरण जो दिए थे हम यहीं पर इनको मान लेंगे वन और इनको टू, दो बार काहे लिखें बार बार। हाँ, यहाँ लिखेंगे समीकरण एक से। समीकरण एक में हम ऐसा काम कर सकता हूँ, क्या पता है, इसमें मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि दो एक्स बराबर वन प्लस थ्री वाई। बोलिए लिख सकता हूँ कि नहीं भैया? हो ये थ्री वाई उधर जाएगा बाबू तो प्लस में हो जाएगा। यक्स का वैल्यू निकालेंगे तो one plus three y upon two, ये आपका हो जाएगा equation नंबर क्या, तीन मान लो इसे, ये समीकरण नंबर तीन हो गया। अब क्या करोगे, हम्म अब क्या करोगे जरा सोचो और मुझे बताओ। ये जो यक्स का मान आया ना भैया, इसको किसी एक समीकरण में रख दोगे बाबू, ठीक है, फिर y का मान मिल जाएगा। आप लिखो इस मान को समीकरण एक में तो नहीं रखेंगे क्योंकि ये एक से ही निकला, दो में रखेंगे। लिखिए इस मान को, इस मान को मतलब जो दिया है समीकरण दो में रखने पर, ठीक है, क्लियर। सुनीता जी आपका कमेंट आ रहा है, ठीक है, ओके। गरिमा जी बिल्कुल, good evening. Naresh ji good evening. समीकरण दो दिया है भाई, यहाँ दिया है, इनको हम इधर साइड में कर लेंगे क्योंकि इधर जगह कम है। पहले हम यहाँ तक हल करेंगे फिर उधर साइड में चलेंगे।
ये दिया है पाँच x plus four y equal one four fourteen. X का जो वैल्यू दिया है one plus three y upon two इसे रख लेंगे तो ये five into one plus three y upon two ऐसे हो जाएगा। ये plus four y equal one four fourteen. इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं हो रही? सब कुछ मस्त है? चलो। अब इनका हम हल करके y का यहाँ से मान निकालेंगे। कैसे हल करेंगे जरा ध्यान देना। ऊपर का ऊपर मल्टीपल कर लो, नीचे का नीचे कर लो। तो भाई ठीक चल रहा ना सब? चलो। इसमें अंदर में गुणा करोगे, हल करना थोड़ा मुश्किल होगा, मेहनत करनी पड़ेगी। तो पाँच एक कम पाँच और पाँच का तीन में करोगे, पाँच तिहाई पंद्रह वाई। कितना हो जाएगा ये? पंद्रह वाई। नीचे दो है तो ये दो ऐसे ही रहेगा। ये प्लस चार y equal one four fourteen. यहाँ से हमें वाई का मान निकालना है, थोड़ा मेहनत तो करनी पड़ेगी। ठीक है? चलिए। अब इसमें हम क्या करेंगे भैया, इनको, इनके नीचे वन लिखो, इनको आपस में हल करो। तिरछा मल्टीपल करो इसको। तो पाँच प्लस ये पंद्रह वाई और प्लस ये दो चौका आठ वाई। इनका क्रॉस मल्टीपल करो आपस में। इसका इसमें किया, इसका इसमें किया, ये दो और ये वन फोर फोर्टीन। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसको अब मैं मिटा सकता हूँ। ठीक है, इधर मिटा दूँगा, ध्यान देना, उधर साइड से इधर आ जाओ। साथियों, अब इसको हल करना आसान है। यहाँ से y का मान निकल जाएगा और y का मान जो निकल जाएगा ना, उसे समीकरण एक में रख देना, x का मान निकल जाएगा। समीकरण में सिर्फ़ x y का ही मान निकालना, इसमें और कुछ करना भी नहीं। ठीक है भैया, सही ना? चलो, इसके नीचे वन लिख लेते हैं, क्रॉस मल्टीपल कर देंगे। तो ये आपका फाइनल में यहाँ पर मैं एरो लगाऊँगा क्योंकि बीच में बराबर लगा है तो बराबर एक ही जगह लगता है, बार बार नहीं लगता है। चलिए यहाँ पे मान रख देते हैं, ध्यान देना थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रहा है मुझे लग रहा है, तो ला के रख दो, चलो फटाफट इनका क्रॉस मल्टीपल करो। भाई वन में मल्टीपल होगा किसी का तो वन ही रहता है, यानी फाइव का वन में हुआ तो ये फाइव हो गया, और वन का फिफ्टीन में कुल मिला के ये पूरा का पूरा ऐसे उतर जाएगा। यानी हमने क्या किया, वन का मल्टीपल इस पूरे में किया और टू का किया फोर्टीन में, तो ये ट्वेंटी एट। इस तरह से साथियों ये आपका थोड़ा ध्यान देने लायक है कि दोनों जुड़ेगा तो ट्वेंटी थ्री हो जाएगा और ये पाँच इधर जाएगा तो इधर प्लस में है, इधर इसमें से माइनस में हो जाएगा, तो ये ट्वेंटी थ्री वाई इक्वल ये हो जाएगा ट्वेंटी एट माइनस फाइव। इतना किसी को कोई डाउट नहीं। देखो बाबू समझा ना, ये हो जाएगा twenty three upon twenty three, final में वन हो जाएगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि ये घटेगा तो तेईस आएगा और ये तेईस इधर वाला इधर जाएगा तो नीचे हो जाएगा। Y का मान अब समीकरण एक में रख देंगे और हमें यक्स का मान मिल जाएगा। ध्यान देना इसी क्वेश्चन में रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखो y का मान समीकरण एक में रखने पर।
ठीक है, फटाफट लिख लो। Y का मान किसमें, समीकरण एक में रखने पर, और जैसे आप रख दोगे वैसे कहानी हो जाएगी खत्म। आप देखना मैं लिखने के बाद हट जाऊंगा। तो दो एक्स माइनस का तीन वाई है ना, बराबर का वन, माइनस है याद रहे। ऊपर हेडिंग लिख देना y का मान समीकरण एक में रखने पर, ये समीकरण एक है, तो y का मान रखेंगे, वन आया है, इक्वल ये वन है, थोड़ा सा डिस्टर्ब चल रहा है। हम्म, तो ये दो एक्स भाई ये वन है, माइनस का थ्री उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, तो ये फोर हो जाएगा, क्योंकि ये थ्री माइनस का और ये वन फोर हो जाएगा। X equal four upon two, final में यक्स का मान क्या आएगा, दो आएगा। हमें यक्स और वाई का मान निकालना था, समीकरण हल करके लिखेंगे अतः यक्स बराबर दो और वाई बराबर एक। तो इस तरह से छात्रों आपका ये कंप्लीट हो गया। आप इसे नोट कर लीजिए, स्क्रीन पर आपको पूरा क्लियर दिख रहा है। अगर कोई भी डाउट है, कुछ भी आप कहना चाहते हैं तो कमेंट करिए। बीटीसी यानी डीएलएड के सभी सेमेस्टर की क्लास देखने के लिए PVRstudy इलाहाबाद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें और देखते रहें हमारे साथ। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को, दिल से धन्यवाद। कुछ भी कहना है तो बताइए, नहीं कहना ना, चलो बंद करते हैं।